नमस्कार दोस्तों सौगत आपका ड्राइब सभाक हिंदी के एकॉन है वीडियो में और आज हम बात करेंगे टाटा मोटर्स के बारे में तो टाटा मोटर्स ने इंडिया में अपने CNG मॉडल्स जो की टाटा टियागो और टाटा टिगॉर के हैं वो लॉंच की हैं अब यह ज ट्रिम लेवल में XC, XM, XT और XT+, जबकि जो CNG वेरिंट है टाटा टिगॉर का वो अवेलिबल है दो ट्रिम में एक जेड और एक जेड प्लस में अब जो नूजी लॉंच CNG version है टाटा टियागो और टिगॉर का वो safety features के साथ आता है कई सारे और उसको जो है four star safety rating मिला है for adult protection and that is given by global NCAP अब उसके अलावा जो टियागो और टिगॉर है वो आता है dual airbag के साथ ABS with EBD and rear parking sensors as standard अब यह जो टाटा मोटर्स ने यह दोनों गाडियों का CNG वेरिं निकाला है इसके बदोला जो running cost है of these two cars will become even more affordable than before because जो हमारे petrol और diesel के prices है वो आज आप जानते हैं कि बहुत जादा बढ़ गए हैं और दिन पे दिन बढ़ते ही जाएंगे कम होने का तो कोई आशा लग नहीं रहा है इन से और इसी के साथ जो CNG variant वाली vehicles हैं वो कम pollution भी करती है तो overall जो है आपका running cost भी कम हो जाएगा और उसी के साथ आप environment को भी बचाएंगे तो कि आपकी गाड़ी less pollution create करेगी अब बात करते हैं इन दोनों गाड़ियों के power train की जो जो Tiago और Tigor है वो power होती है एक same tried and tested 1.2 liter naturally aspirated engine से अब यहां वहां थोड़े बहुत change किये गए हैं power train में ताकि वो standard variant है जो 1.2 liter naturally aspirated variant है वो produce करता है healthy 84.82 bhp of power and 113 nm of peak torque however जो CNG वाले edition हुआ है उसमें engine की power slightly कम करी गई है तो अब engine produce करता है 72 bhp of power and 95 nm of peak torque अब भले आपको power or torque figures कम लगे लेकिन आप affordable अगर एक गाड़ी चाहते हैं जो कि आपको city में या फिर आपको highway में यहां से माले के अब जो petrol powered version है Tiago और Tigor के वो आते हैं 5-speed manual या फिर 5-speed AMT gearboxes के साथ however जो CNG version होगा वो आएगा 5-speed manual transmission के साथ as standard उसी के साथ Tata Motors ने जो है suspension को भी इन दोनों गाड़ी के retune किया है क्योंकि जो CNG kit लगी है पीछे के तरफ उससे additional 100 kg का weight बढ़ गया है जो factory fitted CNG kit है तो उसको cope up क करने के लिए इन्होंने suspension को हलका सा retune किया है दोनों गाड़ियों के साथ and अगर आप mileage के बारे में पूछे तो mileage का तो figure पता नहीं लेकिन Tata Motors claim करती है कि एक full CNG tank पे ये दोनों गाड़ियां 300 km का range दे देंगी तो टाटा मोटर्स की CNG टिगोर है वो directly rival करेगी Hyundai Aura से and जो CNG वेरियंट है Tiago की वो compete करेगी other CNG powered hatchbacks such as the Maruti Suzuki Celerio, Maruti Suzuki Wagon R and Hyundai Centro के साथ अब इसी के साथ हम लोग ये भी expect कर सकते है कि Tata Motors जल्दी अपनी CNG powered variants जो की Tata Punch है and Tata Altros premium hatchback है उसके साथ भी निकालेगा तो क्योंकि ये दोनों गाड़िया भी वो same 1.2 liter naturally aspirated petrol engine यूज करती है जो Tiago औ आपको हमारा आज करें न्यूज अगरें न्यूज पसंदाया तो प्लीज लाइक शेर सब्सक्राइब करना मत भूलिए और ऐसे automotive content के लिए Hindi drives आपको देखते रहिएगा